Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. Today is 15th February 2020 and इस वीडियो में आज हम कल का मतलब 14 फरवरी और 13 फरवरी का Current affairs कवर करेंगे। सो, आपके आज के फर्स्ट करंट अफेयर है जल जीवन मिशन से रिलेटेड, ठीक है। राजस्थान गवर्नमेंट ने अभी क्या किया है, आपके कुछ चेंजेस लेकर आए हैं वो आपका, ठीक है, जो सेंट्रल से असिस्टेंस मिल रही थी जल जीवन मिशन की, ठीक है। ठीक है, ये आपकी कैसी स्कीम है जिसमें आपका सेंट्रल आपका क्या कर रहा है, गाइड कर रहा है या फिर गारंटी दे रहा है कि जो शेयर होगा आपका स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट का वो किसका होगा, फिफ्टी फिफ्टी के रेशियो में होगा। अगर हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में केवल ऐसे अभी ट्वेल्व परसेंट हाउस होल्ड्स हैं जिनमें पाइप के थ्रू वाटर अवेलेबिलिटी है लोगों को, ठीक है। लेकिन अभी राजस्थान गवर्नमेंट ऐसे आपके नॉर्म्स और फॉर्म, रूल्स फॉर्मुलेट कर रही है, ऐसे ऐसे एक्शन प्लान्स लेके आ रही है जिससे जो वाटर कनेक्शंस प्रोवाइड होंगे 98 लैक्स जो भी हाउस होल्ड्स हैं, ठीक है। जो आपका जल जीवन मिशन है ये इम्प्लीमेंट हुआ था आपका कौन सी स्कीम के अंदर, state water, state water and sanitation mission के अंदर, ठीक है, जो कि ऑलरेडी क्या है, फंक्शनल है, ठीक है। Different different sources as a sources आपका ये आपका एक्शंस लेती है, प्लान अकॉर्डिंगली करती है, ठीक है। जैसे आपके रेन वाटर हार्वेस्टिंग, ठीक है, इन सभी को क्या करती है, फोकस करके आपका अभी तक क्या कर रही थी, वाटर को, वाटर को पाइप्स के थ्रू हाउस होल्ड तक पहुँचा रही थी। लेकिन अभी, अभी राजस्थान गवर्नमेंट क्या कर रही है, चेंजेस लेकर आएगी। अगर हम राजस्थान गवर्नमेंट की बात करें राजस्थान में, तो अभी one point zero one percentage के आपका कंट्री का सरफेस एरिया आपका केवल आपका राजस्थान में प्रेजेंट है, ठीक है। जो आपका जल जीवन मिशन है वो आपका कब अनाउंस हुई थी, अगस्त 2019 में, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव क्या है, to provide piped water supply to all rural houses, ठीक है, बाय 2024। 2024 तक क्या करना है आपका, वाटर सप्लाई को प्रोवाइड करवाना है, ओके। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया के पास कितना है, 16% वर्ल्ड पॉपुलेशन है। वर्ल्ड की पॉपुलेशन का 16% पॉपुलेशन, पॉपुलेशन इंडिया में रिजाइड करती है। और अगर हम वाटर, फ्रेश वाटर के रिसोर्सेज देखें तो कितने हैं, ओनली 4%। तो बहुत ही डिफिकल्ट है सर्वाइव करना अगर नियर फ्यूचर अगर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स पे फोकस नहीं किया, अगर अभी वाटर, वाटर को सेव नहीं किया, अभी हमने अलग-अलग आपके ऑल्टरनेटिव जो आइडियाज़ हैं उन पे प्लान्स पे काम नहीं किया, तो तब तक बहुत लेट हो जाएगी और सूखे पड़ने के बहुत चांसेस हैं। लाइक आपके पानी की स्कैर्सिटी, वाटर स्कैर्सिटी कैसी होती है, जैसे आपकी डिप्लीट हो रहा है आपका ग्राउंड वाटर हो रहा है, ओवर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है, आपका वाटर क्वालिटी क्या हो रही है, डे बाय डे डिक्रीज होती जा रही है, ठीक है। सो इन वजह से क्या है आपका जो वाटर की क्वालिटी स्कैर्सिटी इस चीज़ पे ज़्यादा आपका कम हो जा, हो, हो जाती है ये सारी चीज़ें, ठीक है। सो जे जे एम ने आपका किस, जे जे एम मीन्स जो जल जीवन मिशन है वो आपका किस चीज़ पे फोकस करेगा, इंटीग्रेटेड डिमांड सप्लाई मैनेजमेंट, ठीक है, ताकि जो वाटर, वाटर स्कैर्सिटी है उस पर काम किया जा सके और जो वाटर की अवेलेबिलिटी है थ्रू पाइप्स वो आपका हाउस होल्ड्स पे पहुँचाया जा सके।
नेक्स्ट Current affairs आपकी है Delhi government has rejected a petition on voting rights for prisoners. ठीक है, तो अभी वोटिंग राइट्स जो प्रिजनर्स के लिए जेल में जो रहते हैं लोग, उनके लिए क्या है आपका रिजेक्टेड कर, रिजेक्ट कर दिए। ठीक है, अगर हम ऑब्जर्वेशन देखें जो आपकी कोर्ट ने बनाई है, तो फर्स्ट ऑब्जर्वेशन हुई, उन्होंने देखी कि जो राइट टू वोट है वो ना तो आपका फंडामेंटल राइट है, ठीक है, और ना ही ऐसा कोई कॉमन लॉ है कि आपका प्रिजनर्स को भी वोटिंग राइट्स दिया जाए। ठीक है, सेकेंडली अगर हम देखें राइट टू वोट किसके अंदर प्रोवाइड हुआ है आपका, R P A act, representation of people act 1951, जिसमें क्या है आपका ये सब्जेक्ट है आपका रेस्ट्रिक्शंस का, मतलब रेस्ट्रिक्शंस पुट कर सकते हैं इसमें इम्पोज, लॉ इम्पोज करके। सो ये क्या अलाउ करता है, ये अलाउ नहीं करता है कि प्रिजनर्स को क्या दिया है, प्रिजनर्स को आपका राइट टू वोट या फिर right to cast a vote आपका उन्हें प्रोवाइड किया जाए। ठीक है, सिर्फ उन लोगों के लिए जो आपका प्रिवेंटिव डिटेंशंस में रहते हैं, ठीक है, वो केवल आपका अपना जो वोट है वो कास्ट कर सकते हैं थ्रू पोस्टल बैलेट्स। तो आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ कि प्रिवेंटिव डिटेंशन जो लॉ है ये हम कौन से आर्टिकल के अंदर पढ़ते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें ये आपका न्यूज़ में क्यों था अभी आपका कि इनकी जो पिटिशन जो है आपकी रिजेक्ट कर दी गई। ठीक है, सो जो अंडर ट्रायल्स होते हैं लोग जो आपके जेल में होते हैं वो क्या होते हैं, उनको अलाउ करना चाहिए, ऐसा आपका लोगों ने पिटिशन डाली थी कि अलाउ करना चाहिए राइट, उन, उनको अलाउ करना चाहिए वोट करने के लिए। ठीक है, क्योंकि आपके बहुत सारे जो ऐसे लोग हैं वो आपके क्या है वेट कर रहे हैं फॉर द ट्रायल्स। ठीक है, और नंबर्स जो हैं आपके अराउंड आपके कितने हैं, two lakh eighty two thousand eight hundred seventy nine, मतलब थ्री लाख ले लो, आपके अराउंड थ्री लाख जो लोग हैं वो भी क्या है आपके अंडर ट्रायल है। ये आपका किसकी रिपोर्ट के थ्रू आपका बताया, एनसीआरबी की रिपोर्ट के थ्रू आपका ये नंबर्स आपके क्या हुए हैं, काउंट हुए हैं। ठीक है, सो क्योंकि इन्होंने आपका बहुत सारा स्पेंड कर लिया ऑलरेडी टाइम आपका प्रिजन में एक्चुअल टाइम से भी ज़्यादा, तो इसलिए इनकी, इनको क्या होना चाहिए, ये अंडर ट्रायल्स में है और ये ट्रायल का वेट कर रहे हैं और उन्होंने अपनी सज़ा भी पूरी कर ली, तो इनको क्या होना चाहिए, राइट टू वोट इनको होना चाहिए। अगर हम ग्लोबली बात करें तो Europe, Finland, Norway, Spain, Australia, इन सब ने क्या अलाउ किया है आपका प्रिजनर्स को as a right to vote इन्हें प्रोवाइड करा है। तो इसलिए आपका इंडिया में भी क्या हो रहा है इस चीज़ के लिए अभी अभी बात चल रही है कि राइट टू वोट उनको दिया जाए या नहीं दिया जाए। तो अभी दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या कर दिया आपका, रिजेक्ट कर दिया फिलहाल तो ये पिटिशन। नेक्स्ट Current affairs आपकी है विवाद से विश्वास स्कीम। ठीक है, क्या है विवाद से विश्वास स्कीम, ये कब अनाउंस हुई थी, ये अनाउंस हुई थी by union finance minister budget के टाइम पे। ठीक है, इसका एम क्या है आपका, ह्यूज नंबर ऑफ जो पेंडिंग जो आपके डायरेक्ट टैक्सेस हैं उनको क्या करना है, रिजॉल्व करना है। ओके, सिग्निफिकेंस क्या है आपका इस स्कीम का, ये जो स्कीम है aims to resolve four lakh eighty three thousand जितने भी आपके केसेज हैं डायरेक्ट टैक्स रिलेटेड, ये आपकी जो पेंडिंग है इनको रिजॉल्व करना है। ठीक है, जो आपके डिस्प्यूट्स हैं आपके ये क्या कवर करेंगे एट द लेवल ऑफ, मतलब आपके सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, इन या फिर आई टी ए टी, जितने भी इनसे रिलेटेड आपके जितने भी केसेस होंगे उन सबको क्या करेगा, रिजॉल्व करेगा। यहाँ पे आई टी ए टी क्या है, income tax appellate tribunals. Okay, नेक्स्ट Current affairs आपका है पेस्टिसाइड्स मैनेजमेंट बिल 2020। तो ये अभी क्या हुआ है, अप्रूवल यूनियन कैबिनेट ने इसको क्या दिया, अप्रूवल दिया है pesticides management bill 2020 to promote use of organic pesticides in the country, ताकि लोग क्या करें आपका कंट्री में ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड्स पे ज़्यादा फोकस करें। तो आपका पेस्टिसाइड्स मैनेजमेंट बिल 2020 आपका आपका अप्रूवल मिली है, ठीक है। अगर हम इस बाल बिल की बात करें तो बिल क्या एम्पावर करेगा फार्मर्स को to get all the informations about या फिर रिगार्डिंग पेस्टिसाइड्स, ठीक है, या फिर पेस्टिसाइड्स से रिलेटेड जितनी भी आपकी इन्फॉर्मेशन होंगी उन सबको क्या होगा आपका फार्मर्स को क्या करेगा वो आपका ले सकते हैं, ठीक है। और आपका जितना भी डेटा होगा वो डिजिटल फॉर्मेट में आपका प्रोवाइड होगा या फिर अवेलेबल होगा in all the languages, like आपका तमिल, कन्नड़, मलयालम, जितने भी आपकी लैंग्वेजेस आपकी इंडिया में बोली जाती है उन सभी लैंग्वेजेस में आपका क्या होगा डेटा प्रोवाइड होगा, ताकि आपके जो फार्मर्स हैं उनको हिंदी और इंग्लिश या फिर कोई अलग अलग जो लैंग्वेजेस हैं उन पे स्ट्रगल ना करना पड़े। ओके, बिल जो है आपका ऑल्सो क्या बिल फोकस कर रहा है आपका to regulate pesticide related advertisement, ठीक है। तो आपके एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट्स भी आपके क्या होंगे इसमें बिल क्या करेगा प्रोवाइड करेगा, ताकि एडवर्टाइजमेंट के थ्रू आपको ज़्यादा नॉलेज आपकी फार्मर्स की बढ़ेगी। ओके, अगर अभी हम बात करें तो जो फार्मर्स हैं या फिर लॉ जो है पेस्टिसाइड रिलेटेड अभी कौन सा चल रहा है आपका 1968 का जो एक्ट था इंसेक्टिसाइड्स, ठीक है, इंसेक्टिसाइड्स इंसेक्टिसाइड्स एक्ट 1968, अभी तक इसी यही चीज़ पे क्या चल रहा चल रहा था, लेकिन अभी क्या हो जाएगा ये बिल पास हो जाएगा तो फिर पेस्टिसाइड्स मैनेजमेंट बिल 2020 को ही नॉर्म्स को फॉलो करेंगे। इंडिया, अगर इंडिया का देखें हम तो इंडिया जो है फोर्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है आपका पेस्टिसाइड्स का, ठीक है, फोर्थ लार्जेस्ट वर्ल्ड में। और आपके इंडिया में सो आठ स्टेट तो ऐसी हैं जो कंज्यूम्स करती हैं सेवेंटी परसेंट ऑफ पेस्टिसाइड्स, ठीक है। सेवेंटी परसेंट पेस्टिसाइड्स तो आपका कौन यूज़ करती है, एट स्टेट्स आपके इंडिया में यूज़ करती हैं, ठीक है। और अगर हम बात करें क्रॉप की तो सबसे ज़्यादा कौन सी ऐसी क्रॉप है जो आपका पेस्टिसाइड्स जिसमें सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं तो आपकी वो है पैडी, ठीक है, पैडी क्रॉप आपकी, ठीक है। अगर हम बात करें तो कितना है इसका शेयर, twenty six to twenty eight percent, ठीक है, ऑलमोस्ट थर्टी ले लो, थर्टी परसेंट जो पेस्टिसाइड्स हैं वो आपका पैडी की क्रॉप में यूज़ होते हैं, ठीक है। और फिर सेकेंडली आपका कॉटन, कॉटन का है एटीन टू ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। सो सबसे ज़्यादा जो पेस्टिसाइड्स आपके यूज़ होते हैं आपके कौन सी क्रॉप में होते हैं, पैडी में होते हैं। और फिर सेकेंडली आपके कौन से कौन से होते हैं, आपके कॉटन होते हैं, ओके। और अगर हम बात करें यहाँ पे 292 पेस्टिसाइड्स हैं जो रजिस्टर हुए हैं अभी कंट्री में, और एस्टिमेट्स क्या है कि आपके पेस्टिसाइड जो अभी कंटिन्यूस टू ग्रो, मतलब अभी जो चल रहे हैं वो कितने हैं आपके one hundred, one hundred four, कितने हैं वन हंड्रेड फोर।
नेक्स्ट Current affairs आपकी देख लेते हैं। जब से आपका अबॉर्गेशन हुआ है आपका आर्टिकल 377 370 का कश्मीर में, तो उसके बाद से अभी गवर्नमेंट ने किस चीज़ पे फोकस करना शुरू कर दिया आपका इंफ्रास्ट्रक्चर इन कश्मीर रीजन, ठीक है। जम्मू कश्मीर में आपका इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए फोकस करना शुरू कर दिया है। तो अभी क्या है अप्रूवल मिली है कि जो दो एम्स हैं, ठीक है, और nine medical college nine medical colleges जो होंगे वो जम्मू कश्मीर में क्या होंगे, बनाए जाएंगे, ठीक है। एम्स का जो प्रपोज प्रपोजल है वो यूनियन गवर्नमेंट ने किस किसके अंदर दिया है आपका प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना। ये स्कीम कब आई थी आपकी? ये 2006 में आई थी आपकी। कब आई थी? 2006 में। प्रोजेक्ट जो आपका कंप्लीट हो जाएगा वो 2022 तक के कंप्लीट होने की पॉसिबिलिटीज़ हैं, ठीक है। और एम्स का जो ये कॉलेज है ये आपका नर्सिंग कॉलेज भी आपका क्या होगा, इस पर आपका क्या होगा, नर्सिंग कॉलेज आपका इसमें होगा। अब ऐसा लग रहा है जितने भी आपके एम्स और मेडिकल कॉलेजेस खुल रहे थे, ऐसा लग रहा है कि अब बायोलॉजी बच्चों को ज़्यादा लेनी चाहिए, ज़्यादा जो स्कोप है वो इस फील्ड में ही हो रहा है। जैसे एक टाइम पे इंजीनियरिंग का स्कोप था, अब मुझे ऐसा लगता है कि अब नर्सिंग कॉलेजेस इन सब का स्कोप बायोलॉजी मेडिकल फील्ड में ज़्यादा होने वाला है, जिस हिसाब से आपके कॉलेजेस वगैरह आपके एम्स वगैरह जितने जिस हिसाब से डेवलप हो रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर। ओके, अगर हम बात करें जो आपके प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना है, ठीक है, ये आपका आपका फेजेस में काम करती है। तो फर्स्ट फेज़ में आपके सिक्स एम्स आपके क्या हुए हैं, डेवलप हुए या फिर बने। फिर आपके सेकंड फेज़ में दो एम्स हैं जो आपके क्या होंगे, सेटअप होंगे यूपी और वेस्ट बंगाल में। और थर्ड फेज़ में आपकी अपग्रेडेशन या फिर और जो एम्स हैं वो बनेंगे। सो ये आपकी आज की लास्ट Current affairs थी। सो गाइज़ I hope कि आप लोग आपका प्रॉपर अपना रिवीजन कर रहे होंगे और ये कुछ इंपॉर्टेंट ही Current affairs होती हैं जो मैं आपको करवाती हूँ, ठीक है। देखना आप एग्जाम्स में इन, इनसे हमेशा कुछ ना कुछ क्वेश्चन बनते ही रहेंगे, देखना। लाइक आपके पेस्टिसाइड से बन जाएगा, एम्स से बन जाएगा, स्वास्थ्य सुरक्षा योजना से बन जाएगा। ओके, सो अपना रिवीजन प्रॉपर अच्छे से करिए और एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपरेशन किए। अभी फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम है सिक्सटीन को, सो ऑल द बेस्ट उन लोगों को जिनका एग्ज़ाम है। Thank you so much.